जी हेलो नमस्कार, स्वागत एक बार फिर से आप सभी का आपके ही अपने हरियाणा मौसम समाचार के इस ताज़ा अपडेट में। यहाँ हम आपके लिए एक बार फिर से लेकर के आ गए हैं हरियाणा मौसम समाचार। अगर आप हरियाणा के किसी भी जिले से इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पर एक प्यारा सा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर जरूर करें। अगर आप हरियाणा जिले की मौसम की ताज़ा खबर पाना चाहते हैं तो प्लीज़ इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। हम आपको बता दें, हरियाणा के कई जिलों में बारिश का अलर्ट। जी हां, आईएमडी ने जारी किया अल्पकालीन अलर्ट। हिसार, भिवानी व महम क्षेत्र में देखेगा इसका असर। जी हां, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर। जी हां, हरियाणा में अगले दो घंटों के दौरान आदमपुर, हिसार, महम, भिवानी और आसपास के क्षेत्रों में हल्की से मध्यम तीव्रता के साथ गरज के साथ बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग ने इसको लेकर अलर्ट जारी किया है। इससे पहले रोहतक में और आसपास के इलाकों में भी आईएमडी ने बारिश की संभावना जताते हुए अल्पकालीन अलर्ट जारी किया था, जिसे अब वापस ले लिया गया है और रोहतक आसपास अब बारिश या आंधी की संभावना नहीं है। इस बीच आईएमडी ने दोपहर को हरियाणा में अगले पाँच दिनों के मौसम का पूर्वानुमान जारी किया है। इसमें 25 जून को पूरे प्रदेश में बारिश, आंधी व गरज चमक का येलो अलर्ट जारी किया गया है। पाँच दिनों तक अधिकतम तापमान मौसम में कोई बड़ा फेरबदल होने की संभावना से इनकार किया गया है। जी हाँ, वहीं हम आपको बता दें, इस बीच बुधवार सुबह आंधी के साथ कई जिलों में बारिश देखने को मिली। गुरुग्राम में जहां बादल सैंतालीस एम एम तक बारिश हुई, वहीं सोनीपत में जीरो दशमलव पाँच एम एम बारिश दर्ज हुई है। इससे पहले रात को यमुनानगर व करनाल में भी हल्की बारिश हुई। कई जिलों में 40 से 50 किलोमीटर की रफ्तार से हवा भी चली। गुरुग्राम में पानी भरने से हाईवे में भी जाम रहा। नारनौल में बारिश के बाद पानी भरने से योग दिवस के लिए कार्यक्रम स्थल को बदलना पड़ा। यहाँ पर तेईस एम एम बारिश हुई। कई जिलों में भी अभी भी आसमान पर बादल छाए हुए हैं। इस बीच फतेहाबाद के रतिया में मूसलाधार बारिश हुई है। प्रदेश के कई जिलों में सुबह पाँच बजे अचानक से मौसम खराब हो गया था। इसके बाद दिल्ली के साथ लगते क्षेत्र में 40 से 60 किलोमीटर की रफ्तार से आंधी भी चलने और बारिश का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया। छह बजे के करीब नूंह, तावडू, सोहना, गुरुग्राम, रेवाड़ी, पटौदी, कोसली, झज्जर, बहादुरगढ़, बेरी, रोहतक, फरीदाबाद, खरखौदा व सोनीपत में बादल गरजे, अचानक से आंधी आई और बिजली भी चमकी। गुरुग्राम के आसपास जहां खूब बारिश हुई, वहीं अन्य क्षेत्रों में हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई। मौसम विभाग ने फिलहाल बारिश का जो आंकड़ा जारी किया है उसमें गुरुग्राम में सैंतालीस एमएम बारिश हुई है। पिछले तीन घंटे में यहां पर सत्रह एमएम पानी बरसा है। अगली यहां कुछ और बारिश की संभावना है। गुरुग्राम में मंगलवार को भी अच्छी बारिश हुई थी। इसके अलावा सोनीपत में दशमलव पाँच एम एम, करनाल में दो दशमलव पाँच एम एम, यमुनानगर में एक एम एम, मेवात में जीरो दशमलव पाँच एम एम बारिश हुई। नारनौल में तेईस एम एम बारिश हुई। रेवाड़ी में भी बारिश का की गतिविधियां देखने को मिली हैं, लेकिन यहां से बारिश का डाटा सामने नहीं आया है। जी हाँ, ये थी हरियाणा से जुड़ी हुई मौसम की ताज़ा अपडेट। मिलते हैं आप सभी को अगले वीडियो में, तब तक इस यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले, क्योंकि यहाँ मौसम से जुड़ी हुई जानकारी सबसे सटीक और सबसे सही दी जाती है। जी हाँ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।